हेलो स्टूडेंट वैलकम टू मैं चैनल आप्टमेटरी सेल्यूशन तो आज की इस वीडियो में डिसकस करने वाले अस्टेक मैटिस्प के बारे में जैसे कि मेरे काफी जो व्यूवर्स स्टूडेंट हैं जो इनका एक्साम है फस्ट एरकों के काफी मेरे सपास कमेंट आ रह था रहे हुँ और इसको में पहले पर कई लिए डिसकस कर चुकी हैं बट आज मैं आपको अकोडिंग डू आपको कैसे अपना एक्जाम में कैसे आपको परफॉर्म करना है इस टॉपिक को कैसे आपको लिखना है उसके बारे मैं बदाओंगी ताकि आपके मार्क्स अच्छ में में भी उसकता है इसमें नमबर प्लस में हो सकता है इसमें हमारा इसमें हमारा माय क्या है है इंस इंपनियाट से यह अयह मारी अइस्तेन से यहां लौड याहां इंट है यहां हरा है यहां से यह इसमें ब्रदी डिफ्रेंट्रेंट मेरी आई जो हमारी rays है वो different media में focus हो रही है मितला different different the rays of light entering the eye cannot converge to a point focus but form local lines जो हमारी rays जो आ रही है वो एक focal point पर focus नहीं हो रही है so इसमें हमारा कोई focal point नहीं broadly there are two types of astigmatic regular and irregular जो हमारे astigmatic में जो होते हैं वो दो तरह के होते हैं regular एंड irregular भूबाव तू अगर में इसके टाइप की बाद करूं तो जो अमारे astigmatic में होते हैं हमारे two types के लिए रागुलर अस्टिक मैटिस यह आपको थोड़ा अच्छी से mention करना है कैसे mention करना है मैं आपको थोड़ा पता देख गयाई आपको कैसे mention करना है यह topic बहुत important है और यह आपको 10 marks में भी मिल सकता है 20 में भी मिल सकता है और 5 में तो compulsory मिलेगा ही तो आपको क्या करना है astigmatism को पहले आप थोड़ा इस तरह से लिखेंगे astigmatism and उसकी बाद आप एक गिराव बनाएंगे कुछ इस तरह से जिसमें आपको mention करना है regular astigmatism number one regular astigmatism and number two irregular astigmatism regular astigmatism के फिर गाइस कितने parts है उनका भी आपको graph बनाना है लेकिन गाइस ध्यान रहे है यह graphical आपको जब यूज करना इस graph को जब आप क्या है 20 marks का अगर astigmatism complete करते हैं क्योंकि आपको यह 20 marks में भी मिल सकता है अब मैं बात करती हूं regular astigmatism तो regular astigmatism क्या होता है the astigmatism regular when the refraction power change uniformly from the one meridian to another example के लिए there are two principal meridian इसमें क्या होता है हमारा जो astigmatism जो होता है वह एक मारीडियन से दूसरी मेरीडियन फॉर्म में क्या है एक तरह से देखने को मिलता है तो यहां पर जैसे नोंने mention किया है अब मैं इसकी etiology की बात करें तो यह cornel astigmatism lenticular astigmatism and retinal astigmatism भी हो सकता है यह कैसा होता है इसमें क्या है हमारा cornel astigmatism क्या रहा है it is the result of abnormalities of the curvature cornea and it constitutes the most common cause of astigmatism यह जो astigmatism देखने को मिल रहा है वो corneal curvature abnormalities की वैसे मिल रहा है जो cornea की curvature में से अब में abnormalities मिल रही है उस वजा से उसके बाद लान्टी को लगार इस्टिकमेटिस यह हमारा बहुत रियर होता है curvature due to abnormalities curvature of lens are seen in lenticunus अगर हमारा lens के curvature में को भी changes देखने को मिलती है को भी abnormalities देखने को मिलती है उसकी बैसे पोजिशनल ड्यूटो टिल्डिंग और उब्लिक प्लेस्मेंट फ्लैंस से ब्लैक्षेशन अगर हमारा जो लैंस होता है उसमें सब्लैक्षेशन की वैसे या फिर वह अब्लीक प्लेस्मेंट की वैसे उसकी मतला position change होती है पोजिशनल मींस अगर लैंस की position change होती है उस बैसे इंडेक्स अस्टिगमाटिज्म में भी अकर रेर ड्यू टू वैरिवल रिफ्राक्टिव इंडेक्स अब दी लैंस है डिफ्रेंट मारीडियन अगर हमारा रिफ्राक्टिव इंडेक्स चेंज होगा लेक्ट तो उस कंड सेंग में अल्सवी सिन kier जी इसमें उपलेक्स स्टिगमैंट हो मैं तो इसकी सेंगें हैं टम integration लोगर में तो इसको की आपकर करते हैं की वहारी ऐिप्राइब में करते होते हैं तो यह वह बरागुलर के अंदर है अपी लोग डरा पोकी है माल रोल हो गया एक दो लौ जिया हैं किसी देखने को मिल रहा है कॉर्णेल एबनॉर्मल्टीज की वज़े से एंड सेकिंड हमें लैंस की वज़े से चैलेंज में सब लैक्षेसन हुआ है आपने करवीचर की अबनॉर्मार्टीज एंड उसके बाद थाट रेटनल की वज़े से ठीक है तो यह हमारा ओपार टाइपस ऑफ तीलॉजी हो गई अब हम बात करते हैं टाइपस ऑफ रागुलर एस्टीमेर्टीजम ठीक के घुरें मेरें कितने टाइपस की होते हैं कुछ अम ज़्यार टाइपस हो गाई इस तरह का गिराफ बना यह को इससे भी बहुत फरकपड़ा एक्शन नमबर तो इसमें हमारा很多 नंचाहिं से ब्लू टी आर बोलते हैं इन दिस टाइप आफ टू परिंसिपल मेरीडेन आप प्लेस एट राइट एंगल तू वन अनादर बट वर्टिकल मेरीडेस मोर कर देन दा होरिजन्टल इसमें कव अमारा जो दो मेरीडेन होंगी वह कव होंगी एक तरह से एक ज्यादा होगी एक कम अब इसक्रेक्शन ऑफ दिस एस्टीमाइटेज विल बी रिक वरेट कोन्वेक स्लेंटिकल लैंस नेंटी डिगरी अन प्लेंटी अगए था दिक पार रहे हैं रूब बिद्दर रू एस्टीमेटेज को सिमलर एस्टीमेटें इंडिशन अग्ज़न अग्सी नॉर्मली तो 5-5 जाल बुले सकते से ज्यादेखाने करने कोण बैक्स में आ हमारा अक्ंस ग्लैसिप्र तमारा थिच्टा ड्रूमकर है अफ जचीन के संदिशन इन विछ दॉल इंचल मारी डिन इसमोर कर देन कर सकते हैं उपलिकस्टिमाइटिस्म इस टैप प्रिचिक मेटें चेयर प्रिंसीपल मारे घो होड़ी जंतल अगव अब्रिकल तो इसमें क्या है इसमें में नहीं कोई मारी होरीजेंटल या वर्टीकल में जो दिया है देरा राइट एंगल वन एंद अनाजर हमारा राइट इंगल भी हो सकता है सब 45 वन 35 वाई अबलिक में क्या है इन इस टाइप फ्रैगुलर एस्टिमेट इस टू प्रैंसिपल मैरीड इनार नौट अड़ एंगल Słości सowuk इक्जापिल वन में भी 30 में फीन एन 11 और फिर्य वाली तो इसमें हमारे जो एस्टिमेट में क्या ता हमारा विद्ढे सेैक्ट आंड औरों एस्टिमेटियस्मेट एंड अगेंस वा डुल एस्टिमेटिन बाई ए-उबलिक एंड लास्ट वाला होता टाल हमारा होता oblique and by oblique ठीक है oblique and by oblique इस तरह से हमारा ये पूरा कबरप हो गया and the second part जो second irregular है वो next part में discuss करेंगे तो guys अगर आप ये question आपका hundred percent मिलेगा तो इसको क्या है पूरा proper ready करके जाएगा इससे related कोई भी question है तो मुझे comment box में comment कीजिए thank you so much for the watching video